अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. और आज के इस वीडियो में capital smart city overseas prime one sector G में डेवलपमेंट के स्टेटस के हवाले से आपको बताऊंगा कि सेक्टर जी में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है as of end of December 2022। अब चूँकि ओवरसीज़ प्राइम वन का जो सेक्टर जी है वो बहुत ज़्यादा फेमस है, रीज़न इसकी सोसाइटी की तरफ से जो सबसे पहली प्रॉपर्टी जिसको पोजेशनेबल किया गया था, यानी कि सोसाइटी में जब इसको लॉन्च किया गया था 2020 के एंड पे और इसके 2021 के मिड में सोसाइटी की तरफ से ये बात की जा रही थी कि जो मेंबर चाहिए आप पोजेशन ले सकते हैं। क्योंकि ये ब्लॉक जो था सबसे पहले रेडी हुआ था, क्योंकि इसके साथ एंट्रेंस रोड था जिस पे सबसे पहले सोसाइटी ने अपनी डेवलपमेंट मुकम्मल की थी, जिसकी विड्थ थी वन एटी फीट। अब सोसाइटी की तरफ से मेंबर्स को पोजेशन ऑफर किया, लेकिन जाहिर सी बात है शुरू में किसी ने पोजेशन अप्लाई नहीं किया। लेकिन सेक्टर जी जो देखा जाए in terms of living point of view specially, तो दस मरला के लिहाज से आपको बड़ी कन्वीनियंट लोकेशन मिलती है। एक तो उसकी लोकेशन जो है वो आपको डायरेक्टली ऐसी बनती है कि आपको एक्सेस रोड के साथ है, number one. Number two, in terms के अगर आप कंस्ट्रक्शन करते हैं तो पीछे बैकड्रॉप में आपको खैरी मुरत रेंज के पहाड़ नजर आ रहे होंगे। यहाँ से आपको व्यू बहुत अच्छा मिलता है। जिस तरह के मार्गला की साइड पे ई सिक्स में जाते हैं, ई सिक्स के अलावा एफ सेवन में जाते हैं, एफ सिक्स में जाते हैं, तो वहाँ प्रॉपर्टी आपको दो कनाल का प्लॉट एक अरब का जाके मिलता है, चार कनाल का प्लॉट जाके आपको ढाई अरब का मिलता है। और रीज़न इज़ कि उस जगह पे आपको मार्गला का व्यू मिलता है और मार्गला हिल्स जो है वो पाकिस्तान में एक ही जगह पे हैं, तो एक ही जगह साथ साथ वहाँ पे फैसल मस्जिद भी है नियर बाय डिस्टेंस पे, यानी आप पैदल चल के कम्यूट करके पाँच मिनट के डिस्टेंस पे जो पाकिस्तान की सबसे फ्लैगशिप मॉस्क है, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा करेंसी नोट है, उसकी बैक साइड पर जिसकी तस्वीर है, वहाँ पे आप डेली बेस पे पाँच वक्त की नमाज अदा कर सकते हैं। सेम गोज फॉर this कि इस तरह इस जगह पे भी आपको उस तरह का एलिवेटेड व्यू मिलता है, आपको इस तरह से बहुत अच्छी खैरी मुरत रेंज का व्यू मिलता है, तो उस लिहाज से लोकेशन बहुत अच्छी है। हाँ, यहाँ पे फैसल मस्जिद मौजूद नहीं है तो वो एक सेपरेट डिस्कशन है। लेकिन एनी केस अगर बात की जाए यहाँ पे इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस की, तो इस वक्त मेन रोड की बात करें तो मेन रोड और मेन रोड की बैक पे आपको वन कनाल के जो विलाज हैं उनकी कंस्ट्रक्शन होती हुई नजर आएगी। सोसाइटी की तरफ से कंस्ट्रक्शन यहाँ पे अभी इनको विलाज को लॉन्च नहीं किया गया और बहुत जल्दी भी लॉन्च किया गया तो मेरा ख्याल है इसको अगले साल के मिड में कहीं लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि सोसाइटी की तरफ से इन विलास के हवाले से, क्योंकि मार्केट में जो कंस्ट्रक्शन का रेट है वो बड़ा अनसर्टन हुआ हुआ है, यानी कंस्ट्रक्शन मटीरियल्स का रेट तो आज का रेट हो रहा है, कल का रेट हो रहा है, परसों का रेट हो रहा है, एक दिन में अप एक दिन में डाउन, क्योंकि हमारा जो इकोनॉमिकली पाकिस्तान एक स्टेबल अभी नहीं है फॉर the time being, क्योंकि हमारे जो फॉरन रिजर्व्स हैं वो भी नीचे आए हुए हैं, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा ये इशूज़ आते हैं। लेकिन इस बात से हट के सोसाइटी की तरफ से जब इसको लॉन्च किया जाएगा तब लॉन्च किया जाएगा। फॉर the time being जो टॉपिक है आज की वीडियो का वो है कि इस वक्त ओवरसीज़ प्राइम वन में डेवलपमेंट किस फेज़ तक पहुंची है। तो इन जनरल अगर बात करें, अगर आप विजिट करते हैं overseas prime one sector G पे सबसे पहली नज़र पड़ती है आपकी, तो वहाँ पे आपको अगर विजिट करते हैं पर्सनली तो आपको सेक्टर जी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। रीज़न उसकी पचास फीट की सड़कें हैं। मैंने बहुत सारी सोसाइटीज़ देखी हैं, आमतौर पर सोसाइटी लेट से जिसमें पचास फीट की सड़क होती है उसमें आमतौर पर इस तरह से किया जाता है कि सेंटर फीट सेंटर रोड रखा जाता है बीस फुट का, यानी बीस फुट कारपेटेड पार्ट होता है, और दोनों साइड में पंद्रह पंद्रह फुट जगह खाली छोड़ी जाती है, यानी कि एक फुटपाथ से लेकर घर की बाउंड्री वॉल और दूसरी साइड से फुटपाथ से लेकर घर की बाउंड्री वॉल तक तीस फुट जगह जो होती है वो इसमें कवर जाती है और बीस फुट बीच में कारपेट रोड होता है। लेकिन स्मार्ट सिटी केस में ये तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि सेंटर रोड जो है अट्ठाईस फीट की है और साइड वाली रोड जो फुटपाथ से लेके घर तक बाउंड्री वॉल तक डिस्टेंस बनता है दैट इज़ इलेवन फीट। तो मेंबर्स को इस बात का काफ़ी ज़्यादा अच्छा एडवांटेज होगा जिन मेंबर्स ने भी यहाँ पे प्लॉट लिए हुए हैं। हाँ, टेन परसेंट आपको एक्स्ट्रा लाजमी पे करना पड़ेगा जिन भी मेंबर्स के प्लॉट हैं ओवरसीज़ प्राइम वन में दस मरला से लेके चार कनाल तक। सिर्फ सात मरला के प्लॉट एग्जेम्प्टेड है यहाँ पे क्योंकि वो चालीस फीट रोड पे हैं, बाकी तमाम प्लॉट्स पे एक्स्ट्रा चार्जेस जो हैं वो पेएबल हैं। और सेकेंडली इस वक्त डेवलपमेंट की स्टेटस आपके सामने है कि इस वक्त डेवलपमेंट की तरफ से सोसाइटी को इसको लॉन्च किया तकरीबन पौने दो साल का टाइम गुजरा है। ये अगर आप कैलकुलेट करें तकरीबन आपका गिनती के तकरीबन बनते हैं पौने दो साल का टाइम अगर काउंट करें तो अठारह प्लस तीन is equal to twenty one months गुजरे हैं। अभी भी मेंबर्स के पास तकरीबन ट्वेंटी वन मंथ्स का टाइम ही बाकी है इंस्टॉलमेंट पे करने का और यहाँ पे उनको पोजेशन ऑफर किया जा चुका है। ये जो एक पुरानी सोसाइटी थी, सोसाइटी ने इसको सबसे पहले इसको ख़त्म किया जो नेशनल हाउसिंग सोसाइटी थी यहाँ पे, और उसको as soon as possible convert किया with the time frame of one and half year. In members को यहाँ पे पोजेशन कर, पोजेशन ऑफर करने की पोजीशन में आए हैं। तो अब देखते हैं गूगल अर्थ लोकेशन पर ये एरिया कौन सा बनता है और इसकी नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साइड पर कौन सी लोकेशन है, और बाकी बातें मैं वीडियो में आगे जाके एक्सप्लेन कर दूंगा। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में सेक्टर जी, जिसकी वीडियो जिस सेक्टर के हवाले से आज की वीडियो वो ये वाला सेक्टर बनता है, सेक्टर जी। अब एक तासुर जो मेंबर्स में आमतौर पर पाया जाता है वो ये पाया जाता है कि ओवरसीज़ प्राइम जो वो चक्री रोड की तरफ है और उसका इंटरचेंज से डिस्टेंस दूर है, इसलिए ओवरसीज़ सेंट्रल में प्लॉट लेना चाहिए और ओवरसीज़ सेंटर के अलावा किसी दूसरे प्लॉट को कंसिडर नहीं करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं ट्राई करूँगा मेजर करके दिखा दूँ कि ओवरसीज़ प्राइम में किस कैटेगरी के प्लॉट्स हैं जो बहुत फीजिबल है, मास वाइज सेक्टर ए और बी के जो बाकी ब्लॉक्स बनते हैं उनका डिस्टेंस इंटरचेंज से किस तरह से बनता है। अब मैं आपको मेजर करके दिखाता हूँ ताकि ये जो कॉन्सेप्ट है कि यार बहुत दूर डिस्टेंस बनता है वो कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए। सबसे पहले जी इंटरचेंज जो स्टार्ट होता है, इंटरचेंज का डिस्टेंस, इंटरचेंज ये इंटरचेंज का पॉइंट है और इंटरचेंज से एंटर होने के बाद आप लेफ्ट साइड पे जब ट्रेड लेते हैं तो उसके बाद आप आगे ये इस रोड पे आ जाते हैं। इस रोड पे आने के बाद आपका टोटल जो डिस्टेंस बनता है इंटरचेंज एम टू मोटरवे से ओवरसीज़ सेंट्रल का, वो डिस्टेंस आपका अप्रॉक्सीमेट जाके around four point nine zero nine zero kilometre बनता है सेक्टर एच के स्टार्टिंग पॉइंट से फोर पॉइंट नाइन फोर या फोर या आप फाइव किलोमीटर राउंड ऑफ कर लें कि इतना डिस्टेंस बनता है ओवरऑल। मैं मास्टर प्लान को लाइट कर दूं ताकि आपको रास्ता ज़रा कंसेप्ट क्लियर हो सके। ये आपका इंटरचेंज से आने के बाद ओवरसीज़ प्राइम में एंटर का दाखिली रास्ता है, नंबर वन। नंबर टू, आप इसी रास्ते को आप ये याद रखिए कि पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस टोटल बनता है अगर मैं प्रॉपरली बाय रूट जो रोड बना हुआ है उसके थ्रू आऊँ तो। उसके बाद अगर हम क्लियर करें कि मैं ओवरसीज़ सेंट्रल का मैप भी यहाँ पे ऑन कर देता हूँ ताकि मैं वो चीज़ भी ज़रा हाईलाइट कर सकूँ। ओवरसीज़ सेंट्रल में अगर आप सेक्टर ए बी जहाँ पे कनाल के प्लॉट्स हैं वहाँ पे अगर आप जाते हैं तो वहाँ पे डिस्टेंस किस तरह से बनता है तो वो भी आपको इस वीडियो में काफ़ी हद तक हेल्प मिल जाएगी। और बाकी मैं ओवरसीज़ ईस्ट के जो सेक्टर है उनको भी मेजर कर दूंगा कि उनका ओवरऑल डिस्टेंस जो ओवरसीज़ मेन इंटरचेंज बनता है उससे किस तरह का बनता है। अच्छा, ये सेंट्रल का मैंने मैप स्पेसिफिकली ऑन कर दिया, मास्टर प्लान पे दोबारा मेजर करते हैं। अब सेंट्रल तक सेक्टर ए बी जहाँ पे कनाल दो कनाल के प्लॉट्स हैं आपके पास ये रास्ता बनता है।
सेक्टर सी तक देखें तो अराउंड 4.34 किलोमीटर और सेक्टर ए तक अगर आप आते हैं तो आपका अराउंड 6.42 किलोमीटर यूँ ये डायरेक्ट रास्ता बनता है। अगर मैं इनडायरेक्ट रास्ते से जो आपको रिंग रोड प्रोवाइड की जा रही है उस पर अगर बात करूं तो ये आपका एंट्रेंस पॉइंट है, ये प्रिसिंक्ट कमर्शियल, तो 4.52 किलोमीटर का रास्ता बनता है इन जनरल। अगर आप बाय रोड जब प्रॉपरली कारपेटेड रोड्स हो तो इस रोड से अगर आप एंटर होते हैं इंटरचेंज वाले पॉइंट पे तो आपको ये वाला डिस्टेंस जो है वो कवर करना पड़ता है। तो साढ़े चार और पाँच किलोमीटर या 500 मीटर के फ़र्क में किसी इंडिविजुअल को कोई नुकसान नहीं होने वाला। अब मैं ये मास्टर प्लान हटा भी देता हूँ नीचे से ताकि आपको इन जनरल क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके। ये सेंट्रल का रास्ता है और ये वाला इंटरचेंज का रास्ता है, तो ओवरऑल दोनों क्लियर हो जाते हैं बिल्कुल। तो 4.5 और 4.94 डिस्टेंस किलोमीटर। और आप देखें थर्ड मास्टर प्लान पे ही, लेट से जी हम मास्टर प्लान दोबारा ऑन करता हूँ मैं, और इस पर मैं overseas east sector A B का डिस्टेंस कवर करता हूँ। अब ये वाला रोड जिस तरफ लैंड अभी प्रोक्योर नहीं है क्योंकि एल ब्लॉक को सारे कन्वर्ट कर देगा सेंट्रल में, तो ईस्ट तक आने के लिए जो रास्ता यूज़ करना पड़ता है वो रास्ता होता है आपका, आप इस रास्ते पे आएँ, फिर उसके बाद इस ब्रिज के साथ से ये गोल्फ कोर्स के साथ से कच्चा रास्ता जाता है, आप यहाँ से होके ओवरसीज़ ईस्ट में जा सकते हैं। तो ओवरसीज़ ईस्ट तक जाने के लिए जो डिस्टेंस बनता है that is around 6.76 kilometre. तो इस तरह तो ओवरसीज़ ईस्ट सबसे दूर हुआ, फ्यूचर में जाकर जब ये रोड बन जाएगा तो सबसे नज़दीक होगा। तो ये एक मिथ है जिसको मैं क्लियर करना चाहता था। तो ये तो होगी ओवरऑल जो एक ओवरसीज़ सेंट्रल को और ओवरसीज़ प्राइम को लेके बात की जाती है। अब दोबारा से बात करते हैं जी ओवरसीज़ प्राइम में जो सेक्टर हैं या डिस्ट्रिक्ट्स हैं कौन से बनते हैं। आज की वीडियो बेसिकली सेक्टर जी के हवाले से, सेक्टर जी की अगर बात करें चार साइड्स की, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, तो नॉर्थ साइड में इसके बात करें सेक्टर ई बनता है। अगर हम इसकी ईस्ट साइड पे बात करें सेक्टर ई यहाँ पे सिर्फ सात मरला की कटिंग्स हैं। ईस्ट साइड पे बात करें तो यहाँ पे आपका सेक्टर जी के मेन चक्री रोड, और चक्री रोड से जो मैंने पहले बात की थी कि आपको खैरी मुरत व्यू का बड़ा अच्छा, खैरी मुरत रेंज का बड़ा अच्छा व्यू मिलता है। यानी ये आपकी प्लॉटिंग है और ये सारा आपके सामने पहाड़ी सिलसिला है, यानी आपके घर से कोई अनइंटरप्टेड व्यू मिलता है आपको इस पहाड़ी सिलसिले का, जिस तरह आपको F six, F seven, E seven में आपको मिलता है व्यू मार्गला हिल्स का, सेम इस तरह यहाँ से आपको सेक्टर जी से ये व्यू मिलता है। अगर हम बात करें इसके वेस्ट साइड पे तो वेस्ट साइड कनाली कटिंग है, कनाली कटिंग में आपके आते हैं वन कनाल के प्लॉट और सेक्टर एच बनता है वो। और अगर हम इसकी बात करें साउथ साइड पर तो साउथ साइड पर मेन बुलेवर्ड, मेन बुलेवर्ड के opposite side commercial and commercial के अपोजिट साइड मेन कमर्शियल मरकज़ बनता है जिसका नाम है सेक्टर एम। ये तो होगी ओवरसीज़ प्राइम सेक्टर जी की चार साइड्स की बात। अगर चार साइड्स के अलावा सेक्टर जी को सिर्फ देखें तो अभी तो गूगल अर्थ पे इमेजेस अपडेटेड नहीं है, ये आपके सामने इमेजेस हैं, लेकिन फ्यूचर में जब अपडेटेड होंगी तो आपको ये आइडिया हो जाएगा कि ये सारा का सारा एरिया डेवलप्ड हो चुका है और पोजेशनेबल हो चुका है और उसमें मेन जो वन कनाल के प्लॉट्स हैं, यानी अगर plot number one to plot number nineteen यहाँ पे विलास बन रहे हैं, उन्नीस विलास, और यहाँ से plot number one to plot number nineteen, thirty eight villas इस टाइम वन कनाल के कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं ओवरसीज़ प्राइम वन में मेन बुलेवर्ड के ऊपर और उसकी बैक साइड पे, जिस पे बैक साइड पे रोड है पचास फुट और सामने वाली साइड पे एक सौ अस्सी फुट की मेन बुलेवर्ड बनती है। तो ओवरसीज़ प्राइम वन की इन जनरल बात होगी जिसका मेंबर मुझसे अक्सर पूछते हैं। तो ये था ओवरसीज़ prime sector g. इसके अंदर एक लीनियर एक छोटा पार्क भी मौजूद है और उसके अलावा यहाँ पे कुछ ये वाले विलास जो हैं रिजर्व्ड हैं प्लॉट्स दस मरला के विलास के लिए, और ये वाले प्लॉट्स भी कुछ दस मरला के विलास के रिजर्व्ड हैं facing main boulevard and park. इसका अपना कोई सेक्टर कमर्शियल नहीं है, रोड के अपोजिट साइड ही कमर्शियल है और इसके अंदर कोई मॉस्क के लिए भी सोसाइटी ने स्पेसिफिकली जगह नहीं रखी। सेक्टर जी के ऑपोजिट साइड पे यहाँ पे स्कूल और यहाँ पे मॉस्क मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे आएंगे, तो ये दोनों अपॉर्चुनिटी बनती हैं सेक्टर जी के मेंबर्स के लिए। Again back to real time image, और इस वक्त दोबारा सेक्टर जी के हवाले से आप जो मोस्ट अपडेटेड इसकी साइट की फुटेज है, यानी एंड ऑफ दिसंबर 2022 की, वो आप देख सकते हैं। सेक्टर जी में जैसे मेन बुलेवर्ड के साथ मैंने एक्सप्लेन किया है कि वन कनाल के विलास बन रहे हैं जिनका टोटल नंबर बनता है thirty eight, nineteen villas on the main boulevard and nineteen villas on the back side of main boulevard. उसके अलावा जो सेक्टर जी की मेन स्ट्रीट्स हैं जिसकी मिनिमम विड्थ बनती है पचास फीट, और जिस जगह से अभी आप ड्रोन की फ्लाइट देख रहे हैं इस एरिया का बनता है पार्क सेंटर में, तो यहाँ पे जी ब्लॉक में सबसे अच्छी लोकेशन के प्लॉट जो हैं वो आपके लिए अवेलेबल हैं। हाँ, ये प्लॉट्स फ्रेश बुकिंग पे अवेलेबल नहीं है, यानी अगर किसी इंडिविजुअल ने यहाँ प्लॉट बाय करना है तो he has to buy that plot in resale, fresh booking में यहाँ पे प्लॉट नहीं है। मैं ओवरसीज़ प्राइम को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करता हूँ अपनी वीडियोस में, बहुत ज़्यादा हाईलाइट इसलिए करता हूँ कि मेरे नज़दीक ओवरसीज़ प्राइम वन से ज़्यादा एलिवेटेड लोकेशन इस वक्त कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करती in terms of residential plot, in term in terms of residential point of view आपको इससे अच्छी लोकेशन के प्लॉट्स नहीं मिल सकते, क्योंकि बिल्कुल इसकी बैक साइड पे अगर बात करें सेक्टर एच की नॉर्थ साइड पे, सॉरी सेक्टर एच की वेस्ट साइड पे, तो वहाँ पे आपको गोल्फ कोर्स का व्यू मिलता है। सेक्टर एफ की अगर बात करें तो वहाँ से गोल्फ कोर्स से ज़्यादा अच्छा व्यू जो है वो सेक्टर एफ से मिलता है, क्योंकि गोल्फ कोर्स से काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड एरिया पे सेक्टर एफ लोकेटेड है और सेक्टर एफ में सिर्फ और सिर्फ सोसाइटी की तरफ से एक कनाल, दो कनाल और चार कनाल की कटिंग्स को रखा गया है। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।